Rajan Shahi के production house director Kut production house के अब तक बहुत से शोज आए और गए हैं, लेकिन इस प्रोडक्शन हाउस के तमाम शोज में नंबर ऑफ एपिसोड्स के मैदान में कौन से 10 शोज हैं सबसे आगे। जी हाँ, बेसिकली हम आपको इस वीडियो में डायरेक्टर कस प्रोडक्शन हाउस के टॉप 10 Longest Running Shows के नाम बताने वाले हैं, जिन्होंने नंबर ऑफ एपिसोड्स की इस लिस्ट में कर ली है अपनी जगह पक्की। तो कौन से हैं वो 10 शोज जो हुए हैं इस लिस्ट में शामिल, आइए वीडियो को देखते हैं। Longest Running Shows की इस लिस्ट में 10वें शो का नाम है अमृत मंथन। इस शो को 26 फरवरी 2012 को लाइफ ओके पर लॉन्च किया गया, जिसमें हमें अदा खान, अंकिता शर्मा, वसीम मुश्ताक और डिम्पल झंगियानी जैसे पॉपुलर एक्टर्स एंटरटेन करते हुए नजर आए। ये शो टेलीविजन स्क्रीन पर पूरा 1.5 साल तक राज करने के बाद 2 अगस्त 2013 को पूरे 221 एपिसोड्स कंप्लीट करने के बाद ऑफ एयर कर दिया गया। Longest Running Shows की इस लिस्ट में 9वें शो का नाम है तेरे शहर में। इस शो को 2 मार्च 2015 को स्टार प्लस पर लॉन्च किया गया, जिसमें हमें हीबा नवाब, रफ़ी मलिक, ध्रुव भंडारी, किंशुक महाजहाँ और सना अमीर शेख जैसे पॉपुलर एक्टर्स एंटरटेन करते हुए नजर आए। ये शो टेलीविजन स्क्रीन पर तकरीबन एक साल तक राज करने के बाद 14 नवंबर 2015 को पूरे 222 एपिसोड्स कंप्लीट करने के बाद ऑफ एयर कर दिया गया। Longest Running Shows की इस लिस्ट में 8वें शो का नाम है और प्यार हो गया। इस शो को 6 जनवरी 2014 को Zee TV पर लॉन्च किया गया, जिसमें हमें मिश्कत वर्मा, कांची सिंह, परिचय शर्मा और रीना कपूर जैसे पॉपुलर एक्टर्स एंटरटेन करते हुए नजर आए। ये शो टेलीविजन स्क्रीन पर तकरीबन एक साल तक राज करने के बाद 2 दिसंबर 2014 को पूरे 241 एपिसोड्स कंप्लीट करने के बाद ऑफ एयर कर दिया गया। Longest Running Shows की इस लिस्ट में 7वें शो का नाम है माता पिता के चरणों में स्वर्ग। इस शो को 29 जून 2009 को Colors TV पर लॉन्च किया गया, जिसमें हमें प्राचीन चौहान, मेघा गुप्ता, यातिन करियारकर और धीरज धूपर जैसे पॉपुलर एक्टर्स एंटरटेन करते हुए नजर आए। ये शो टेलीविजन स्क्रीन पर पूरा एक साल तक राज करने के बाद 4 जून 2010 को पूरे 245 एपिसोड कंप्लीट करने के बाद ऑफ एयर कर दिया गया। Longest Running Shows की इस लिस्ट में छठे शो का नाम है चांद छुपा बादल में। इस शो को 28 जून 2010 को स्टार प्लस पर लॉन्च किया गया, जिसमें हमें नेहा सरगम, किंशुक महाजहाँ, अभिषेक तिवारी और पायल नायर जैसे पॉपुलर एक्टर्स एंटरटेन करते हुए नजर आए। ये शो टेलीविजन स्क्रीन पर पूरा एक साल तक राज करने के बाद 17 जून 2011 को पूरे 261 एपिसोड्स कंप्लीट करने के बाद ऑफ एयर कर दिया गया।
Longest Running Shows की इस लिस्ट में पांचवें शो का नाम है कुछ तो लोग कहेंगे। इस शो को 3 अक्टूबर 2011 को सोनी टीवी पर लॉन्च किया गया, जिसमें हमें कृतिका कामरा, शरद केलकर, मोनिश बहल और रुखसार रहमान जैसे पॉपुलर एक्टर्स एंटरटेन करते हुए नजर आए। ये शो टेलीविजन स्क्रीन पर तकरीबन 2 साल तक राज करने के बाद 28 मार्च 2013 को पूरे 346 एपिसोड कंप्लीट करने के बाद ऑफ एयर कर दिया गया। Longest Running Shows की इस लिस्ट में चौथे शो का नाम है ये रिश्ते हैं प्यार के। इस शो को 18 मार्च 2019 को स्टार प्लस पर लॉन्च किया गया, जिसमें हमें अबीर और मिष्टी की ज़बरदस्त केमिस्ट्री देखने को मिली, जिसका रोल शाहिर शेख और रिया शर्मा ने प्ले किया। इसके अलावा हमें इस शो में कावेरी प्रियाम और ऋत्विक अरोड़ा जैसे पॉपुलर एक्टर्स एंटरटेन करते हुए नजर आए। ये शो टेलीविजन स्क्रीन पर पूरा 1.5 साल तक राज करने के बाद 17 अक्टूबर 2020 को पूरे 355 एपिसोड्स कंप्लीट करने के बाद ऑफ एयर कर दिया गया। Longest Running Shows की इस लिस्ट में तीसरे शो का नाम है अनुपमा। इस शो को 13 जुलाई 2020 को स्टार प्लस पर लॉन्च किया गया। इस शो में हमें अनुपमा की कहानी दिखाई जा रही है, जिसका रोल रूपाली गंगुली प्ले करते हुए नजर आ रही हैं। इसके अलावा हमें इस शो में गौरव खन्ना, सुधांशु पांडे और मदालसा शर्मा जैसे पॉपुलर एक्टर्स एंटरटेन करते हुए नजर आ रहे हैं। ये शो टेलीविजन स्क्रीन पर टीआरपी के मैदान में अच्छा परफॉर्म करता नजर आ रहा है और ये शो अब तक 650 से ज़्यादा के एपिसोड्स कंप्लीट कर चुका है। Longest Running Shows की इस लिस्ट में दूसरे शो का नाम है सपना बाबुल की विदाई। इस शो को 8 अक्टूबर 2007 को स्टार प्लस पर लॉन्च किया गया। इस शो में हमें दो बहनों साधना और रागनी की कहानी दिखाई गई, जिसका रोल सारा खान और पारुल चौहान ने प्ले किया। इसके अलावा हमें इस शो में आंगन हसीजा, अपुफ अग्निहोत्री और सुलग्ना पानीग्राही जैसे पॉपुलर एक्टर्स एंटरटेन करते हुए नजर आए। ये शो टेलीविजन स्क्रीन पर पूरा 3 साल तक राज करने के बाद 13 नवंबर 2010 को पूरे 739 एपिसोड्स कंप्लीट करने के बाद ऑफ एयर कर दिया गया। Longest Running Shows की इस लिस्ट में अब बात करते हैं उस शो की जो नंबर ऑफ एपिसोड्स की इस लिस्ट में कर रहा है डायरेक्टर का प्रोडक्शन हाउस पर राज। तो वो शो और कोई नहीं, वो शो है ये रिश्ता क्या कहलाता है, जिसको 12 जनवरी 2009 को स्टार प्लस पर लॉन्च किया गया, जिसमें हमें अब तक 3 जनरेशन देखने को मिल चुकी हैं, जिसकी पहली जनरेशन में हमें अक्षरा और नैतिक की कहानी को दिखाया गया। इसका रोल हिना खान और करण मेहरा ने प्ले किया। इसके बाद हमें इसकी सेकंड जनरेशन में कार्तिक और नायरा की केमिस्ट्री देखने को मिली, जिसका रोल शिवांगी जोशी और मोहसिन खान प्ले करते हुए नजर आए। और अब हमें इसकी थर्ड जनरेशन में अक्षरा और डॉक्टर अभिमन्यु की केमिस्ट्री देखने को मिल रही है, जिसका रोल हर्षद चोपड़ा और प्रणाली राठौर प्ले करते हुए नजर आ रहे हैं। ये शो अब तक टेलीविजन स्क्रीन पर 3800 से ज़्यादा के एपिसोड्स कंप्लीट कर चुका है और ये शो टीआरपी के मैदान में भी अच्छा परफॉर्म करता नजर आ रहा है।
Longest running shows की इस लिस्ट में कौन सा शो है आपका फेवरेट? अपनी ओपिनियंस करें हमारे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर। इससे पहले हमने Gul Khan के फ्लॉप शोज के ऊपर वीडियो बनाई थी, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दे दिया है। ऐसी और मजीद अपडेट से जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप हमें इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thanks for watching.